तो लास्ट पार्ट की शुरुआत वहीं से होती है जहां पिछला पार्ट खत्म हुआ था। ह्युनवू को होश आ जाता है तो सभी लोग उसके लिए बहुत खुश होते हैं। ऑब्जर्वेशन के लिए उसे कुछ दिन हॉस्पिटल में रुकने के लिए कहा जाता है। तो हेन अगले दिन हिनवू से मिलकर बाहर आती है तो बाहर उसे यांग मिलता है जो उसे अपना इंट्रो देता है, जिसे हेन पहचान लेती है क्योंकि हिनवू ने उस डायरी में उनके फैमिली मेंबर्स एंड फ्रेंड्स के बारे में भी लिखा था। हेन को ये भी पता था कि यांग ही हिनवू का डिवोर्स अटॉर्नी था, इसीलिए उससे पूछते कि हमारा डिवोर्स क्यों हुआ था। यांग वही कहता है जो रीजन विंसेंजो ने कहा था कि तुम दोनों की बिजी शेड्यूल की वजह से तुम दोनों में दूरियां बढ़ गई और तुम दोनों ने डिवोर्स लेने का डिसाइड किया। वैसे भी पास्ट की बातें हमें भूल जानी चाहिए और अभी तुम्हें हिनवू का ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उसे अब रियलाइज हो चुका है कि वो तुमसे कितना ज्यादा प्यार करता है, तुम्हारे बिना वो जी नहीं सकता और वो तुम्हारे लिए कुछ भी कर सकता है। जो सुन हेन बहुत खुश होती है। फिर वो हिनवू के रूम में आती है और बैग से वही डायरी निकालती है। आखिरी पेज में कुछ लिखा था जो हेन ने अभी तक नहीं पढ़ा था, इसमें हेन ने अपने आप को वार्निंग दिया था कि हेन अगर तू पछताना नहीं चाहती तो हिनवू को अपने हाथ से जाने मत देना। जो पढ़कर हेन को थोड़ा एम्बेरसिंग लगता है और कहती कि मैं अपने ही हस्बैंड की इतनी सिंपिंग क्यों करती थी। फिर वो हिनवू के चेहरे की ओर देखती है और कहती कि अब मुझे समझ आया कि मैं ऐसी क्यों थी, क्योंकि हिनवू थोड़ा ज्यादा ही हैंडसम था। तो ये सब बोलकर वो बाहर चली जाती है, लेकिन हिनवू तो आंखें बंद करके उसकी बातें सुन रहा था। हेन जब थोड़ी देर बाद वापस आती है तो डायरी को टेबल पर देखती है, पर थोड़ी देर पहले जाने से पहले उसने बैग में रख दिया था। तो आखिर वो डायरी चेक करती है, इसके लास्ट पेज में वो देखती है कि जहाँ हेन ने लिखा था कि पछताना नहीं चाहती हो तो हिनवू को अपने हाथ से जाने मत देना। उसके नीचे हिनवू ने लिख दिया था कि मैं तुम्हें मुझे छोड़कर जाने का मौका ही नहीं दूंगा क्योंकि मैं तुम्हारे साथ ही रहूंगा। जो पढ़कर हेन समझ आती कि हिनवू जाग रहा है, इसलिए वो हिनवू से कहने आती कि थोड़ी मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है, मैंने ये सब नहीं लिखा है, ये सब मेरे पुराने सेल्फ ने लिखा है और मुझे पता है कि तुम जाग रहे हो इसीलिए नाटक बंद करो। जो सुनकर हिनवू हंसने लग जाता है। हिनवू तो अपनी हंसी ही नहीं रोक पा रहा था, जो देखे हिन भी हंसने लग जाती है और उन दोनों को ऐसे मुस्कुराता देखकर हिनवू के फैमिली वाले बहुत ज्यादा खुश होते हैं क्योंकि पिछले कुछ टाइम में इन दोनों ने बहुत कुछ झेला है और फाइनली अब हिनवू और हेन खुश हैं, इसलिए ये लोग भी उन्हें अकेला छोड़कर चले जाते हैं। तो हेन हिनवू का बहुत अच्छे से ख्याल रखती है, जिस दौरान वो हिनवू के बारे में सब कुछ पूछ लेती है, पर हेन को बिलीव नहीं हो रहा था। वो कहती कि एक तो तुम इतने हैंडसम हो, तुम्हारी आवाज बहुत अच्छी है, लॉ स्कूल के टॉपर थे, बॉक्सिंग चैंपियन थे, स्विमिंग चैंपियन थे, इवन स्पेशल गार्ड टीम में भी थे, तुम इतना परफेक्ट कैसे हो सकते हो? जैसे हिनवू थोड़ा ब्लश करता है और पूछता है क्या तुम्हें सच में लगता है कि मैं इतना परफेक्ट हूँ? हेन कहती मैं जानती हूँ तुम फिर से मेरा दिल जीतना चाहते हो और कहीं तुम मुझे इंप्रेस करने के लिए झूठ तो नहीं बोल रहे। हिनवू कहता है कि ये झूठ नहीं है, सब कुछ सच है। हेन कहती फिर तो तुम कुछ ज्यादा ही परफेक्ट हो और तुम्हें वो सारी क्वालिटीज है जो मुझे पसंद है, पर ये बिल्कुल भी फेयर नहीं है, तुम्हें मेरे बारे में सब कुछ पता है पर मुझे कुछ भी याद नहीं है। हिनवू कहता है मैं हूँ ना, मैं तुम्हें सब कुछ बताऊंगा। जिसमें हेन हैप्पी हो जाती है। इसके बाद हम देखते हैं कि चेयरमैन का बड़ा बेटा बॉम्बसियोक वापस आ गया था और अब तीनों भाई बहन मिलकर अपने डैड की कंपनी वापस हासिल करने का डिसाइड कर लेते हैं। लेकिन यूनसोंग के शेयर्स लीगली सियोली के पास आ गए थे, इसीलिए वो अभी 45% शेयर्स के साथ कंपनी की सबसे बड़ी शेयर होल्डर थी। लेकिन उनमें से 13% शेयर्स यूनसोंग और सियोली ने उस सीक्रेट फंड से खरीदे थे जो कि इलीगल है, इसलिए हिनवू सियोली के खिलाफ नलिटी सूट फाइल करेगा कहता है ताकि वो 13% शेयर सियोली के हाथ से निकाल सके। उसके बाद वो सियोली और यूनसोंग के फ्रॉड को सामने लाएगा और उसे सजा दिलवाएगा। लेकिन अभी तक इनके पास सियोली के खिलाफ कोई पुख्ता सबूत नहीं है। यूनसोंग के फ्रॉड के खिलाफ था लेकिन अब उसका कोई फायदा नहीं क्योंकि वो मर चुका है। लेकिन हेन के फैमिली के शेयर्स अभी भी फ्रीज थे।
क्योंकि उनकी फैमिली पे इन्वेस्टिगेशन चल रहा था। प्रोटेस्टर्स को पांच गुना पैसे देने वाले केस का, इसलिए इन्हें सबसे पहले प्रूव करना होगा कि उन सबके पीछे सियोली और यूनसोंग का हाथ था। जो उसने अब दाहाई डिसाइड करती है सियोली के खिलाफ गवाही देने का। इसमें वो अपने साथ बटलर को भी शामिल होने के लिए कहती है, क्योंकि आखिर इन दोनों ने ही सियोली के कहने पर क्वींस फैमिली को धोखा दिया है। पर बटलर कहती है कि मैंने उनके लिए ऑलरेडी अपना काम कर दिया है, जिससे हमें पता चलता है कि ह्युनवो के रूम में हेइन का एमपी थ्री प्लेयर यांग के कहने पर ही बटलर ने रखा था ताकि हेइन ह्युनवो के बारे में सोचे। और ऐसा ही हुआ था, हेइन उस एमपी थ्री प्लेयर पे गाने सुनने के बाद ह्युनवो से मिलने जेल गई थी। इसके बाद जर्मनी के हॉस्पिटल से जो डायरी वाला पार्सल आया था उसे भी बटलर ने यांग के कहने पर यूनसोंग से छुपाकर हेइन के घर में पहुंचाया था। कमिंग बैक टू प्रेजेंट, दाहे कहती है कि हम दोनों ही एक लौती विटनेस बचे हैं जिन्हें सियोली की सच्चाई के बारे में पता है, इसीलिए हमें इस फैमिली को बचाने के लिए ये करना चाहिए, क्योंकि इस फैमिली ने हमारे लिए बहुत कुछ किया है। मुझे बचपन से जो प्यार नहीं मिला, मुझे इस फैमिली में आने के बाद वो सब मिला, इसीलिए हमें भी अब एक ऑनेस्ट लाइफ जीनी चाहिए बिना किसी रिग्रेट के। बटलर कहती है कि क्या तुम्हें लगता है कि ये फैमिली तुम्हें वापस एक्सेप्ट करेगी तुम्हारे जेल जाने के बाद? अब ये बात सुन लिया था सुचोल ने, तो दाहे से बात करने के लिए उस ऑर्फनेज में लाती है जहाँ दोनों पहली बार मिले थे। दाहे उसे उनके बचपन की सारी बात बताती है। वो बचपन से ही यहाँ अकेली और बोर हुआ करती थी। फिर एक दिन सुचोल यहाँ आया। फिर हर महीने सुचोल की फैमिली यहाँ आते थे और दाहे हमेशा सुचोल का वेट करती। सुचोल पूछता है क्या तभी से तुम्हारे दिल में मेरे लिए फीलिंग्स थी? दाहे पूरी तरह से मना तो नहीं करती पर बताती है कि जब भी तुम आते थे तब मुझे स्ट्रॉबेरी केक खाने को मिलता था। पर सुजल उससे पूछता है कि क्या सच में मैं तुम्हारा पहला प्यार था? दाहे फिर से मना तो नहीं करती पर बताती है कि मुझे केक का इंतजार रहता था। पर तभी दाहे उसे एक डॉल दिखाती है जो कि उसने बचपन में सुचोल से लिया था, जिसे उसने अभी तक संभाल कर रखा था। दाहे बताती है कि तुम्हारी इस डॉल की वजह से मैं बहुत ज्यादा खुश रहती थी, इसलिए मैं तुम्हें thank you कहना चाहती थी, पर तुम उसके बाद कभी नहीं आए। सुचोल पूछता है क्या तुमने मेरा वेट किया था? दाहे बताती है हाँ। उसके बाद भी चेयरमैन हमारे लिए केक भिजवाते थे, पर वो केक तब मुझे टेस्टी नहीं लगते थे क्योंकि मैं हर दिन तुम्हारा वेट करती थी, पर तुम उसके बाद नहीं आए, इसीलिए अब तुम्हारी बारी है मेरा वेट करना। मैं बहुत अच्छी बनकर वापस आऊंगी, तुम्हारी तरह लॉयल और काइंड रहूंगी। सुचोल इसके लिए बिल्कुल नहीं मान रहा था, पर दाहे कहती कि मैं जल्दी वापस आऊंगी, तब तक तुम अपना और गोनू का ख्याल रखना और बिल्कुल भी रोना मत। इसके बाद कोर्ट ट्रायल शुरू होता है। पहले ह्युनवो यूनसोंग के फ्रॉड के खिलाफ सारे सबूत पेश करता है, सुचोल के साथ किया हुआ दो ट्रिलियन का फ्रॉड। फिर उस ब्रोकर के किलर ने यूनसोंग के एक आदमी का नाम बता दिया था जिसने उसे कांटेक्ट किया था। इससे ये भी प्रूव हो जाता है कि यूनसोंग ने ही ब्रोकर के जरिए प्रोटेस्टर्स के साथ पांच गुना पैसे का फ्रॉड किया था। इससे हेन के फैमिली के चार्जेस हट जाते हैं। इसके बाद ह्युनवो सियोली के गुनाह प्रूव करता है। सबसे पहले तो वो सीक्रेट फंड के जरिए इलीगली क्वींस ग्रुप का स्टॉक्स खरीदा। फिर बटलर और दाहाई गवाही देते हैं कि उसके कहने पर ही उन्होंने क्वींस फैमिली को धोखा दिया। फिर सियोली ने ह्युनवो और हेन को मारने के लिए किलर्स को जर्मनी भेजा था। बटलर ये बता देती है, पर सियोली का वकील भी कुछ कम नहीं था। पर सियोली भी अपने बेटे को खोने का इमोशनल ड्रामा भी चालू कर देती है। और उसके बाद हेन आकर बता देती है जब यूनसोंग ने उसे किडनैप करके उनके विला ले गया था तब उसने सियोली और यूनसोंग को बात करते हुए सुना था। बीस साल पहले मेरे भाई सुवान की मौत में सियोली का हाथ था, इवन मेरे ग्रैंडपा को भी सियोली नहीं मारा है। जिसके प्रूफ के तौर पर ह्युनवो यूनसोंग के टैब में जो फुटेज थे वो सबमिट करता है, जिससे सभी को पता चल जाता है कि किस तरह से सियोली ने ग्रैंडपा को जहर देकर कोमा में पहुंचाया था। अब ये फुटेज देखकर सियोली हैरान थी क्योंकि उसने तो यूनसोंग के टैब को फेंक दिया था, लेकिन हेइन ने तो यूनसोंग के पास वो टैब पहले ही देख लिया था। इसलिए ह्युनवो जब गोली खाने के बाद रिकवरी स्टेज में था तभी हेइन ने बटलर से कहकर यूनसोंग के टैब से सारा डेटा कॉपी करवा लिया था। अब इस प्रूफ के बाद सियोली को सजा मिल जाती है और हेन की फैमिली को उनका सब कुछ वापस मिल जाता है। इसके साथ ही दाहा और बटलर को भी दो साल की जेल की सजा हो जाती है। जेल में सियोली को दूसरे कैदियों से बहुत मार भी पड़ती है। हेन की फैमिली फिर से पावर में आ जाती है। सुचोल ने जैसा दाहा से प्रॉमिस किया था वो अपना और गोनू का अच्छे से ख्याल रखता है और दाहा के लौटने का वेट करता है। इधर बॉम्ब।
आंटी और मिस्टर सॉन्ग की भी डेटिंग लाइफ शुरू हो जाती है। इनकी गाड़ी थोड़ी ज़्यादा ही धीमे चलती है, क्योंकि मिस्टर सॉन्ग को प्यार व्यार का कोई एक्सपीरियंस नहीं था। फिर भी दोनों साथ में काफ़ी ज़्यादा हैप्पी होते हैं। हेइन और हिनवू भी अपने काम में लग जाते हैं और बिल्कुल किसी नए कपल की तरह शुरुआत करते हैं। पर ऑफ़िस में आपसे दोनों कई बार मिलते हैं तो उन दोनों को साथ में ऐसे देखकर सेक्रेटरी हेइन से पूछते कि आप दोनों शादी कब करने वाले हो। हेइन कहती कि अभी तो हम दोनों बस अच्छे से मिल रहे हैं, धीरे धीरे मैं उसे जानूँगी, फिर आगे बात बढ़ेगी। सेक्रेटरी पूछते कि क्या अभी तक उन्होंने आपको प्रपोज नहीं किया? हेइन कहती अभी तक तो नहीं किया, पर हमारी वेडिंग रिंग मेरे पास है। सेक्रेटरी कहती कि पर आप लोगों का डिवोर्स भी तो हो गया था ना, तो फिर वो रिंग तो काउंट नहीं होगा। पर तभी हिनवू का सेक्रेटरी उसे मैसेज करके बताता है कि हिनवू ने एक रेस्टोरेंट की बुकिंग की है। अब उस रेस्टोरेंट का नाम देखकर हेइन की सेक्रेटरी बताती है कि लगता है आज मिस्टर हिनवू आपको प्रपोज करने वाले हैं, क्योंकि उन्होंने वो रेस्टोरेंट बुक किया है जहाँ लोग अपने पार्टनर को शादी के लिए प्रपोज करते हैं। जो सुन हेइन तो शाम को सज धज के उस रेस्टोरेंट में पहुँच जाती है, पर क्योंकि हिनवू ने उसे अभी तक कॉल करके नहीं बुलाया था, इसीलिए वो हॉल में ही भटक रही थी। काफ़ी वेट करती लेकिन अभी तक कॉल नहीं आया था, इसीलिए वो खुद ही हिनवू को कॉल करती है और थोड़ा ड्रामा करके पूछते कि तुम अभी हो कहाँ। तो हिनवू कहता है कि मैं टीम डिनर पे आया हूँ, यानी कि हिनवू ने अपने कलीग्स के लिए आज रेस्टोरेंट बुक किया था, इसीलिए वो थोड़ा सा अपसेट होकर घर चली आती है, जहाँ वो हिनवू के रूम में आती है और सीलिंग पे वो स्टार वाला स्टिकर देखकर उसे फिर से अपनी थोड़ी सी मेमोरी आती है। उसका मिसकैरेज हुआ था उसके बाद का। मिसकैरेज के बाद दोनों ही बहुत ज़्यादा दुखी थे, पर हेइन ने अपना दुख भुलाने के लिए अपने आप को काम में बिजी कर लिया था, इसीलिए उसने अपने बच्चे के लिए सजाया हुआ सारा सामान वापस कर देती है, क्योंकि इससे उसकी पेनफुल मेमोरी जुड़ी हुई थी। और यहीं से उन दोनों में मन मुटाव शुरू हुआ था, जहाँ से धीरे धीरे दोनों में बातें कम होने लगी थी। उसके बाद तो दोनों ने एक दूसरे को अवॉइड करना भी शुरू कर दिया था। इनको ये समझ आ गया था कि दोनों ने बातें करना ही बंद कर दिया था, इसीलिए दोनों एक दूसरे से और ज़्यादा दूर होते गए थे। तो अगले दिन साथ में दोनों वॉक पे जाते हैं, जहाँ हेइन उसे टीज करते हुए कहती कि मैंने कल तुम्हारा बहुत वेट किया, मुझे लगा था कि तुमने मुझे प्रपोज करने के लिए रेस्टोरेंट बुक किया था, इसीलिए मैं कल सोच कर गई थी कि मैं तुम्हारे प्रपोजल को प्यार से ठुकरा दूँगी। हिनवू कहता कि अगर मैंने तुम्हें कल प्रपोज किया होता तो क्या सच में तुम मुझे रिजेक्ट कर देती? हेइन कहती हाँ, पर तुमने तो मुझे प्रपोज किया ही नहीं, इसीलिए मैं तुम्हें रिजेक्ट नहीं कर पाई, लेकिन अब बहुत देर हो चुकी है, मैंने अपना माइंड बदल दिया है। Then उसे कल जो अपनी मेमोरी वापस आई उसके बारे में बताती है और ये भी बताती है कि उसे समझ आ गया है कि उन दोनों में दूरियाँ कैसे बढ़ी थी। कहती है कि उन्हें आपस में एक बार बात कर लेनी चाहिए थी, शायद ऐसा कुछ भी नहीं होता। हिनवू को भी ये रियलाइज़ बहुत पहले ही हो गया था, इसीलिए वो हेइन से प्रॉमिस करता है कि ऐसा दोबारा कभी नहीं होगा, अगर हमारे रिश्ते में थोड़ी सी भी दरार आई तो मैं उसे ठीक कर दूँगा और हमेशा तुम्हारे साथ रहूँगा। तो फिर क्या तुम मुझसे फिर से शादी करोगी? इसके लिए हेइन हाँ कहती है, पर हेइन कहती है कि मुझे थोड़ा और टाइम चाहिए क्योंकि अभी तो हमारे प्यार की पहली स्टेज है, इसीलिए जल्दबाजी मत करना और अभी के लिए दिन में सिर्फ़ पाँच बार हाथ पकड़ सकते हो और एक हग कर सकते हो। पर धीरे धीरे हिनवू अपनी सारी डिमांड्स हेइन से मनवा ही लेता है और दोनों हैप्पीली रहने लग जाते हैं। दो साल बीत जाता है, दहाई जेल से बाहर आ जाती है। उसे घर ले जाने के लिए सूचल और गोनू आते हैं। गोनू जो काफ़ी बड़ा हो गया था, दहाई उसे देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है। गोनू भी उसे मम्मा बुलाते हुए उसके गले लग जाता है। इस तरह इस फैमिली की रियूनियन हो जाती है। वहीं बटलर भी छूट जाती है तो सुचल उसे भी घर बुलाता है क्योंकि उसकी मॉम ने फिर से बटलर को अपने काम में रख लिया था, जिससे ये सभी बहुत खुश होते हैं। इधर बॉमजा आंटी और मिस्टर सॉन्ग भी करीब आ रहे थे। हैप्पीली दोनों अपना टाइम स्पेंड कर रहे थे। सब लोग मस्त अपने लाइफ में खुशी से रह रहे थे। इनके डैड ने अपने बड़े भाई यानी बॉम्सियोक को क्वींस ग्रुप का चेयरमैन बना दिया है और वो खुद कंपनी की टेंशन छोड़कर एक आम ज़िंदगी जीने के लिए अपनी वाइफ के साथ हिनवू के गाँव आ जाते हैं, जहाँ दोनों ही फैमिली बहुत खुश रहते हैं। इधर हेइन और हिनवू भी अपनी ज़िंदगी बहुत अच्छी तरह से बिता रहे थे। उन्होंने शादी कर ली थी और उनकी एक बेटी भी आ चुकी थी, इसका नाम उन्होंने होंग सुबिन ही रखा था। तो दोनों सुबिन को लेकर जर्मनी घूमने आए थे। टाइम बीतते जाता है, दोनों अपनी बेटी के साथ बहुत ही हैप्पीली रहते हैं। इसके बाद हमें सीधे पचास साल बाद का सीन दिखाया जाता है। हिनवू और हेइन ने ये पचास साल बहुत ही अच्छी तरह से जिया, दोनों साथ बूढ़े हुए।
अपना बुढ़ापा साथ बिताया। साल था 2074 का। इस सफर में गॉड ने हेइन को हिनवू से थोड़ा पहले ही अपने पास बुला लिया, इसीलिए ओल्ड हिनवू वो सारी जगह जाते हैं जहाँ वो हेइन के साथ गए थे। जिन जगहों पे उनकी खूबसूरत यादें थी उन जगहों को विजिट करते हैं। फिर वो हेइन के ग्रेव में फूल रखने जाते हैं। जैसा हेइन ने हिनवू से कहा था कि अगर उसे हिनवू से पहले जाना पड़ा तो हिनवू उसके ग्रेव पे फूल रखने आएगा। इसके बाद हिनवू उन फूलों के खेत में जाते हैं जहाँ में यंग हिनवू और हेइन को आखिरी बार दिखाया जाता है, जहाँ दोनों एक दूसरे का हाथ होल्ड करके बहुत खुश होते हैं। उसी के साथ इस ड्रामे की हैप्पी एंडिंग यहीं पर होती है, क्योंकि हिनवू और हेइन ने साथ में हैप्पीली अपनी जिंदगी बिताई। एपिलॉग में हमें उनकी फैमिली फोटोज को दिखाई जाती है, जिसमें सुबिन के बचपन से लेकर हिनवू हेइन के बूढ़े होने तक पूरे फैमिली की फोटोज थी। एंड हेइन, हिनवू, सुचोल सभी के फैमिली ने बहुत ही हैप्पीली अपनी जिंदगी बिताई। इसी एपिलॉग के साथ ये ड्रामा यहीं पर खत्म होता है। ये ड्रामा कैसा लगा कमेंट करके बताना, और वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पर पहली बार आए तो do subscribe and hit the bell icon. जल्दी मिलते हैं एक और ब्यूटीफुल से ड्रामे के साथ, तब तक के लिए take care and bye bye.